Well friends, very very good morning everyone. Today lawyer, advocate, what is the difference between lawyer and advocate, barrister, senior advocate, AOR, AGI etcetera, इस विषय पर चर्चा करेंगे, क्योंकि एक बेसिक नॉलेज हमें पता होना चाहिए कि एक जो कोर्टों की लोअर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक हायरार्की क्या आ जाती है, Law Officer कहाँ कहाँ कैसे काम करते हैं। तो आइए, क्या जो LAWYER और ADVOCATE एक चीज है? नहीं, LAWYER फर्स्ट सीढ़ी है। LAWYER जो है वो ADVOCATE नहीं है। कहने को दोनों वकील के वकील कहलाते हैं, लेकिन LAWYER कौन है? जिसने लॉ डिग्री एलएलबी की, चाहे वो, अ, प्लस टू के बाद फाइव इयर्स डिग्री हो या ग्रेजुएशन के बाद थ्री इयर्स डिग्री हो, तो वो जो है वो LAWYER है, ADVOCATE नहीं है। वो किसी भी क्लाइंट को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, कोर्ट में किसी केस को फाइल नहीं कर सकता। वो क्या कर सकता है? वो सिर्फ असिस्ट करता है अपने क्लाइंट की और इन लीगल मैटर में, but can't represent client in the court, वो नहीं कर सकता, वो इतना ही कर सकता है। ADVOCATE बनने के लिए एग्जाम पास करना पड़ता है। ADVOCATE क्या होता है? To enrol in bar council, B, BCI, bar council of India में एनरोलमेंट होना चाहिए, और फिर AIB exam पास करना पड़ता है काउंसिल का, या ऑल इंडिया बार काउंसिल का एग्जाम होता है। फिर रजिस्टर विद एनी, उसको रजिस्टर कराना पड़ता है एनी स्टेट सेंटर और बार काउंसिल में, जैसे, अ, हरियाणा या पंजाब या दिल्ली किस, अ, किसी जगह किसी भी बार काउंसिल में वो रजिस्टर अपना नाम करा सकते हैं। और फिर एक लाइसेंस मिल जाता है, अथॉरिटी टू रिप्रेजेंट क्लाइंट्स, तब वो ADVOCATE कहलाता है। और BARRISTER क्या है? ये एक ऐसी टर्म है, it is a term used in UK who are studying in England for law degree. Law degree के लिए जो वहाँ पढ़ते हैं वो ADVOCATE बनते हैं, तो इसको BARRISTER कहते हैं। जैसे महात्मा गांधी के विषय में सुना होगा कि उन्होंने बैरिस्ट्री पास की तो यूके से की थी। तो अब AOR क्या है? ADVOCATE ऑन रिकॉर्ड, ये एक अच्छी पोस्ट है और ये, अ, ज़्यादातर AOR जो हैं, अ, सुप्रीम कोर्ट में होते हैं, कुछ हाई कोर्ट में भी, अ, इंट्रोड्यूस कर लेते हैं वो अपनी सुविधा के लिए। तो कोई भी केस सुप्रीम कोर्ट में अगर फाइल करना है AOR के बिना नहीं हो सकता है। तो कि, ए, उनकी, ए, एलिजिबिलिटी क्या है? देखिए, वन ईयर्स, वन पहले एक फर्स्ट जो कंडीशन है, four, minimum four years of litigation experience before any court, district court, high court या सुप्रीम कोर्ट में चार साल का लिटिगेशन एक्सपीरियंस होना जरूरी है। फिर दूसरी कंडीशन है फ-, वन ईयर ट्रेनिंग फ्रॉम किससे? AOR से, और वो AOR जिसका दस साल का एक्सपीरियंस हो।
Who has ten years और more experience as an AOR. तो ये था। Then only one can eligible to appear in the exam of AOR conducted by Supreme Court every year. तब वो एग्जाम पास कर के लिए अपीयर होने के लिए एलिजिबल होता है और वो फिर उसको पास करना होता है, तभी AOR होता है। अच्छी खासी ये पोस्ट है। तो फिर सीनियर ADVOCATE, देखिए सीनियर ADVOCATE AOR से कम होता है और सीनियर ADVOCATE भी AOR बन सकता है। तो सीनियर ADVOCATE क्या होता है, ये जो है डेजिग्नेटेड पोस्ट है बाय हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट डेजिग्नेट करता है। वो कुछ पॉइंट्स के बेस पर करता है और उन पॉइंट्स में के बेस पर एवेल्युएशन, मूल्यांकन करके सीनियरिटी वगैरह सब कुछ देख करके तो वो इनका डेजिग्नेशन होता है। टेन इयर्स फर्स्ट है, ten years O to twenty years court experience. अगर उसका दस से और बीस साल का एक्सपीरियंस कोर्ट का है तो दस पॉइंट मिलते हैं, बियॉन्ड ट्वेंटी ईयर ट्वेंटी पॉइंट मिलते हैं। और जो how many reported, कितने केस जजमेंट उन्होंने डील की, कितने रिपोर्ट किए, उसके फोर्टी मार्क्स में से देते हैं। और how many article were written, कितने आर्टिकल लिखे गए पब्लिकेशन के काम में पंद्रह परसेंट, पंद्रह पॉइंट्स में से। और marks got in interview, interview में कितने मार्क्स, वो पच्चीस का इंटरव्यू है। तो ये सारा हिसाब करके इवेलुएट करके एक, एक व्यक्ति का तब उसको सीनियर ADVOCATE बनाया जाता है। अब देखिए ADVOCATE जनरल क्या है, ये first law officer of state है। जो स्टेट के जितने भी केस हैं, लीगल एडवाइज है, एडवाइजर है ये लीगल, ये गवर्नर अप्रूव करता है। और जितने भी all cases of state government are represented by the ADVOCATE general. तो उसके ऊपर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, ये हायर पोस्ट है सबसे, legal adviser of central government या law, first law officer, first law officer of the country R Venkataramani आजकल है। और ये यूनियन कैबिनेट में प्रधानमंत्री अपने कैबिनेट में चर्चा करके और किसी का नाम रिकमेंड किया जाता है प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट फिर उसको नॉमिनेट कर देता है। सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ये क्या है, ये असिस्ट AGI, ये अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का सबॉर्डिनेट है, वो उसको असिस्ट करता है लीगल मैटर्स में। Second law officer of the country इसको कहते हैं। आजकल ये तुषार मेहता है, आपने अखबारों में इनका नाम खूब सुना होगा। इससे जो additional solicitor general of India ये असिस्ट करता है इसको, ये एक हायरार्की है। एडिशनल SGI इसको करता है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया का, और ये अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का। पब्लिक प्रोसिक्यूटर एंड प्लीडर, ये क्या होता है, देखिए जितने भी क्रिमिनल केस हैं, तो उसमें ये स्टेट के रिप्रेजेंट करता है और उसमें क्राइमल क्राइम के against any person is assumed. कोई भी क्राइम अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ होता है तो वो समाज के खिलाफ माना जाता है, इसीलिए टाइटल डाला जाता है ए ए क्राइम बी। जैसे ए ने क्राइम बी के अगेंस्ट किया तो ए वर्सेस स्टेट या स्टेट वर्सेस ए, जैसे निर्भया कांड में Mukesh and others versus state था। इसी तरह प्लीडर क्या है, ये represent state for civil cases, ये सिविल केसेस देखता है और इसको प्लीडर, इट इज का ही इज कॉल्ड प्लीडर। तो ये था आप मैं के हमारा LAWYER, ADVOCATE, BARRISTER, BARRISTER, senior ADVOCATE, इनमें क्या मेन डिफरेंस है। तो सीखते रहिए। Have a nice day, thank you.